यहां टाइटल में बैलोज का मतलब है किसी चीज के लिए जोर से चीखना गुसे में चीखना या पीडा से चीखना for the bullough यानि क्यानी के लिए चीख अब यह चीख कैसी है गुसे वली चीख है और पीडा वली चीख है यानि कि क्यों रखा गया यह हमें स्टोरी को रीड करने के बाद पता चेलेगा और यह स्टोरी क्या है अह्रियानवी falk tale taking tale what is कि अब लोग कथा क्या होती है लोग कथा ऐसी कहानियां होती है जो किसी विशिश शेत्र में या किसी विशिश रिजन के अंदर लोगों के द्वारा काफी बोली जाती है आम लोगों के बीज में काफी प्रचलित होती है ऐसी कथाओं को लोग कथा कहते हैं और हमारा ये जो लेसन है बैलोस फॉर दबुलग ये एक हर्यानवी लोग कथा पर अधारित है बिफॉर स्टार्टिंग इस लेसन और वी में कॉल स्टोरी लेट उस रीड अबाउट इस स्टोरी ये जो कहानी है ये हर्याना और हर्याना के लगते शेत्रो राजस्थान और उत्तरपरदेश में प्रचलित एक लोग कथा है एक फेमस लोग कथा है जिसका ओरिजनल टाइटल है धन्द धाई का और इस ओल्सो फ्रिक्वेंटली उस इन एडियम जिसे एक हम मुहावरे के तोर पर भी यूज करते है और इस मुहावरे का धन्द धाई का अर्थ होता है बैक तो दे सेम सिचुएशन मतलग कि पहले वाली परिस्थिती में वापस आ जाना means that we may say that the story बैलस फॉर दा मुलक is based on a हर्यानवे फोग टेल और जिसका ओरिजनल टाइटल है धन्द धाई का तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस लेसन को once there was a very poor peasant एक बार एक काफी गरीब किसान था पिसेंट यानि किसान though he had a small piece of land उस यद्यपी यानि यद्यपी यद्यपी उसके पास एक थोड़ी सी जमीन का टुकडा था he was hard working and wise यानि कि वो गरीब था but hard working था और wise था after a lot of labor and effort बहुत सारी महनत के बाद और प्रयासों के बाद he saved up 50 rupees उसने 50 rupees save कर लिये he thought I will purchase an ox with this money उसने सोचा कि मैं इस money से एक ox खरीदूँगा एक बैल खरीदूँगा I will purchase an ox with this money and along with another poor peasant make a pair of oxen और मैं जैसा कि एक बैल खरीदूँगा तो दूसरे गरीब किसी किसान के साथ उसके जोड़े को use उसके बैल को use करके बैलों का एक जोड़ा बना लूँगा one bullock mine and one his एक बुलक मेरा होगा एक बुलक उसका होगा और इस तरह से हम दोनों अपने खेतों में खेती कर लेंगे both of us then will be able to do farming properly और इस तरह से दोनों ही किसान farming असानी से या properly कर पाएंगे now he looked forward to the annual cattle fair there was to be held after a few days in village some six costs away अब उसने अब वो एक annual cattle fair यानि कि वार्षिक पशु मेले की का इंतजार करने लगा look forward यानि की wait करने लगा जो की हर साल उसके गाउं से छे कोस दूर लगभग छे कोस दूर organize होता था और ये कुछ ही दिनों में लगने वाला था क्या लगने वाला था? एक cattle मेला लगने वाला था तो पीजिंट वेंट तो दे फेयर तो बाई अ बुलक और ये किसान इस मेले में एक बुलक यानि की बैल खरीदने के लिए चला गया जैसा कि उसकी 50 रुपीज की बचत थी तो उसने काफी ट्राई किया लेकिन 50 रुपे में एक अच्छी नसल का बैल कैसे मिल सकता था at last he was able to find an old बुलक finally उसने एक बुड़ा बैल खरीद लिया the बुलक was no doubt old इसमें संदेह नहीं था कि बैल बुड़ा था but because of its good breed had no blemish लेकिन उसके प्रजाती अच्छी थी इसकी वज़े से इसमें कोई दोश भी नहीं था the peasant thought he will do fine किसान ने सोचा कि ये बैल सही रहेगा in any case better than no bullock at all और कम से कम कोई बैल ना होने से तो अच्छा ही होगा having bought the bullock the peasant went back to the village और बैल खरीद कर peasant अपने यानि किसान अपने गाउं वापस जाने लगा on the way late in the evening he came across a small धानी धानी क्या होता है खेतों की बीच में एक घर और जब वो evening में late evening में अपने घर वापस जा रहा था village जा रहा था तो वहाँ उसने एक धानी देखी छोटी सी धानी देखी to spend the night he approached the premises of a well-to-do farmer और अपने night यहाँ बिताने के लिए वो एक समरिद किसान के आंगन में इस तरह से पहुँच जाता है but it turned out to be the house of thug उसने तो सोचा था कि यह किसी किसान का घर है लेकिन यह एक thug का घर निकलता है the thug had four well-built sons इस thug के चार हटे-कटे बेटे थे as full of guile as they were really जितने वो हटे-कटे थे उतने ही वो ठगी से भरे हुए थे चलाकी से भरे हुए थे true to their trade और अपने trade के प्रती अपने व्यापार के प्रती यह काफी पक्के थे क्या व्यापार था इनका ठगी all of them instantly sensed that the peasants was a simpleton उन सभी ने तुरंत से instantly यानि तुरंत से तुरंत से समझ लिया sensed यानि समझ लिया कि यह जो किसान था यह एक simpleton था यानि सधारन सा भोला भाला वित्ती था and could be kond easily kond यानि मूर्ख बनाना या ठगा जाना और इसे असानी से ठगा जा सकता था they said to the peasants उन्होंने किसान से कहा why don't you sell the bullock तुम अपने इस बैल को बेच क्यों नहीं देते peasant thought that there was nothing wrong if he could make a profit of 20 or 30 odd rupees the peasant ने सोचा कि इसमें कोई गलत नहीं है अगर मैं इस बैल से 20-30 रुपे कमा लेता हूं reflecting for a few moments कुछ पल सोचने के बाद on what should be a good bargain कि क्या अच्छा सोदा होगा उसने कहा 125 रुपेस मैं इसको 120 रुपे में बेज दूँगा the son said that it was too inflated inflated यानी high बेटो ने कहा कि ये एक बहुत ही high price है the eldest son said चोधरी we can't come to an agreement on this price सबसे बड़े बेटे ने कहा किसान को कि हम इस price पर सहमत नहीं हो सकते हैं the difference in price is huge क्योंकि तुमने जो price बताया है उसमें काफी अंतर है then what should we do the peasant asked किसान ने पूछा तो हमें क्या करना चाहिए another one of the sun said दूसरे बेटे ने कहा let us make some wise old man our punch हम किसी बूढ़े wise man को गुधिमान विक्ती को अपना punch बना लेते हैं let the price be what he says और जो वो कहेगा उसी को price समझ लेंगे what we are waiting for then फिर हम किस चीज़ की wait कर रहे हैं sitting right there is our tau यहां हमारे tau जी बैठे हैं गुधिमान और बुढ़े आदमी है sad the simple peasant looking at the old thug who pretended to be maintaining his distance and aloofness from the bargaining और यह बात किस ने कही कि हम इन tau से अपना जो bargaining has या price of a decide करा लेते हैं यह उस बिचारे किसान ने कही सीधे साधे जो कि उस बुढ़े ठग को देख रहा था दिखावा कर रहा था to be maintaining his distance and aloofness from the bargaining इस सोदे से अलगाओ को वो दिखा रहा था कि मुझे इस सोदे से कोई लेना देना नहीं है peasant did not suspect that his simplicity and straightforwardness was getting him into a trap और यह किसान समझ ही नहीं पाया यह संदे ही नहीं कर पाया कि उसकी simplicity और straightforwardness से वो एक जाल में फस रहा है the thug and his sons were happy to get their way so easily thug और उसके बेटे इतनी असानी से रास्ता बनते रहने पर काफी खुश हो रहे थे they got they got what they wanted उन्हें वो मिल रहा था जो वो चाह रहे थे the chaudhary agreed to make their father arbiter अब इस तरह से ये जो चaudhary था या किसान था ये उनके father को बिचोलिया arbiter यानि की बिचोलिया बनाने पर सहमत हो जाता है the old thug had to be addressed twice before his attention could be drawn to the affair और इस बूडे ठग को दो बार पुकारना पड़ता है इससे पहले कि वो इस affair यानि की मामले में दखल अंदाजी देता ये जान पूच कर कर रहा था दिखावा कि मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है इसलिए वो ना सुनने के एक्टिंग करता है और उसे दो बार पुकारना पड़ता है in order to make the peasant commit fully to their game plan to their game plan he said और पूरी तरह से peasant को अपने game में फसाने के लिए अपने plan में फसाने के लिए इस बूढ़े विकती ने जो की ठगो का father था क्या कहा no folks नहीं नहीं I don't want to get into any quibble मुझे किसी quibble में मुझे किसी भी पहेली में किसी भी मुद्दे को सुलजाने में नहीं पढ़ना है I am an old man मैं एक बुढ़ा आदमी हूँ I bid my time in prayers मैं अपना time भगवान की prayers में बिताता हूँ that's all और यही बस इतना ही करता हूँ इतना ही चाहिए मुझे the peasant was overwhelmed उसकी बात सुनकर किसान बहुत ही गद गद हो गया मतलब दिल से खुश हो गया He reverently reverently यहनी आदरपूर्वक He reverently said उसने आदरपूर्वक कहा thou you are our elder कि तुम हमारे बड़े हो you are wise and experienced तुम बुद्धिमान भी हो और अनुभवी भी हो we will look up two people like you to help us get out of difficult and tricky situations और हम जैसे लोग तुम्हारे जैसे लोगों की तरफ देखते हैं जब कोई मुश्किल या tricky situation में फस जाते हैं लाइफ में whatever price you may suggest I will accept और जो भी price तुम कहोगे मैं वो स्विकार कर लूँगा and we too shall accept set all the four sons in unison unison होता है एक सूर में एक मत होकर and we too shall accept और हम भी accept कर लेंगे उसके चारों बेटों ने एक आवाज में कहा maintaining a practice attachment और फिर भी एक अलगाव को मतलब ये दिखाते हुए कि मुझे कोई मतलब नहीं है इस तरह है कि अलगाव को maintain करते हुए the old thug begin old thug ने कहा look brother both the parties are showing me difference जैसा कि भाईयों दोनों parties दोनों पक्ष मुझे ये सब कहने के लिए कह रहे हैं but it is कल्यूग लेकिन फिर भी ये कल्यूग है hair punches are treated most regularly और इस टाइम पर ऐसा समय है कल्यूग का जिसमें कि punches को सबसे जादा यानि निर्देता पूरवक treat किया जाता है I am not inclined inclined यानि बाध्य है to accept this punch बना और मैं बाध्य होना भी होता है inclined का meaning और इच्छुक भी होता है तो यहाँ क्या meaning है ये कहता है जो बुड़ा ठाग है मैं इस punch बना करने के लिए इच्छुक नहीं हूँ no ताउजी whatever you decide we shall accept happily the peasant reverend तो फिर peasant ने दुबारा से कहा कि नहीं ताउजी जो भी तुम price decide करोगे हम खुशी-खुशी माननेंगे all right ठीक है then listen all of you तो मेरी बात सभी ध्यान से सुनो whatever verdict I announce will be binding to all जो भी मैं फैसला करूँगा सभी को मानना पड़ेगा of course they all said in a chorus chorus यानी गीत गाते हुए एक तरह से तो उन सबने एक समुगान के रूप में सभी ने इकठे कहा निश्चित रूप से of course to test the peasant further the old thug asked probingly और peasant को किसान को और जादा जाँचने के लिए बूडे ठग ने जाँच करते हुए पूछा चोधरी what you will do if I say I assess your bullock worth two पैसा चोधरी क्या करोगे अगर मैं तुम्हारे बैल की कीमत दो पैसा कह दूँ तो किसान क्या कहता है I will abide by that too the peasant said unflissingly unflissingly का मतलब होता है दृड़ता पूर्वक तब किसान ने दृड़ता पूर्वक कहा मैं वो भी मान लूँगा abide by यानि पालन करना मैं उसका भी पालन करूँगा He had complete faith in the judiciousness of the wise old man ऐसा उसने क्यों कहा क्योंकि उसको इस बुढ़े old man की बुढ़े wise man की निश्पक्षता के अंदर नियाय प्रेता के अंदर काफी विश्वास हो गया था Turning to his sons the oldest oldster said और अपने बेटों की तरफ मुढ़ते हुए उस बुढ़े ने कहा छोरियों I will assist the Chaudhry's bullock worth a thousand rupees Will you agree? अगर मैं इस Chaudhry के बुलक के किमत एक हजार रुपे लगा दू तो क्या तुम मान जाओगे? हाँ, they about तो उन्होंने कहा हाँ, हम मान जाएंगे then it's all right तो ठीक है Now I can add in it add in adjust it तो ठीक है अब मैं नियाय कर सकता हूँ Saying this old man got up ये कहते हुए वो अपने coat से यानि की चार पाई से खड़ा होता है and started looking at the बुलक और बुलक की तरफ देखता है from all sides and angles चारो तरफ से देखता है चारो कोनों से देखता है and examining it very carefully और इसका बहुत ही सावधानी पूरवक निरक्षन करता है counted the teeth उसके दांत गिनता है twisted the tail पूच को मोड कर देखता है and moves his hand to and fro on its back to and fro यानि आगे से पीछे तक और अपने हाथों को इस बैल की कमर पर और बैली पर यानि पेट पर आगे पीछे गुमाता है अब चोधरी सोचता है यानि कि किसान सोचता है कि ये ताउ इस बैल की कीमत कुछ ना कुछ ज़्यादा ही बोलेगा जितने में कि उसने उसको खरीदा है उससे ये half lesson हम इस वीडियो में कर चुके हैं और बाकी half lesson को हम next वीडियो में complete कर लेंगे because ये lesson काफी लेन थी है